दोस्तों, budget 2023 में गवर्नमेंट एम्प्लॉयज के लिए इनकम टैक्स का जो रेजिम है उसमें कुछ चेंजेस किया गया है। जो एक है old Regime, दूसरा है new Regime. इस दोनों को जो है कंपेयर करके जो आज देखते हैं कि कौन सा जो है आपके लिए बेनिफिट हो सकता है। दोस्तों, आपको मैं एक जानकारी दे दूं, सरकार ने जो है बाय डिफॉल्ट जो है आपको जो है new Regime जो है रहेगा। अगर आप चाहे तो old Regime सेलेक्ट कर सकते हैं, बट इससे पहले जो यानी प्रीवियस ईयर ऐसा नहीं था, आपको जो है बाय डिफॉल्ट जो है old Regime था। अगर आप चाहे तो जो है new Regime में आप चेंज कर सकते थे। दोस्तों, गवर्नमेंट एम्प्लॉयज से रिलेटेड अपडेट न्यूज जाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन क्लिक कर ऑल में सेलेक्ट कर ताकि ऐसे अपडेट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। दोस्तों, आज के वीडियो में तीन टॉपिक के बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहला है कि करंट ईयर यानी मौजूदा इनकम टैक्स के क्या रेट चल रहे हैं, और दूसरा 2023 में इनकम टैक्स को लेकर क्या-क्या चेंजेस आए हैं, और तीसरा जो है एक एग्जांपल के माध्यम से समझते हैं कि हमारा जो है इनकम के ऊपर जो है कितना टैक्स बन सकता है। और आपको एक Calculator भी मैं दे दूंगा जिसे आप जो है अपना इनकम जो भी है उसमें एंटर कर old Regime और new Regime आपको जो कितना इनकम टैक्स आ सकता है आप इजी से समझ सकते हैं। तो चलिए पहले टॉपिक पर डिस्कस कर लेते हैं। आपको पता ही होगा कि करंट जो इनकम टैक्स का स्लैब चल रहा है इसमें जो है ढाई लाख रुपए तक इसमें आपको जो है कोई इनकम टैक्स नहीं लगेगा, यानी नील है। सेम जो है 80 इयर्स और अबव 80 इयर्स के सभी के लिए लागू होता है। उसके बाद ढाई लाख से लेकर तीन लाख रुपए तक आ-, आपका अगर जो भी इनकम है तो इसमें जो है बिलो 60 ईयर जो भी है उनके लिए 5% और अबव जो भी है उनके लिए नील। तीन लाख से लेकर पाँच लाख रुपए तक अगर आपका इनकम है तो इसमें बिलो 60 उम्र जो भी है उनके लिए 5% और जो है अबव 60 यानी 80 के बिलो 80 अगर है तो उसमें जो है 5% और 80 से अबव अगर आपका एज है तो इसमें आपको जो है नील इनकम टैक्स है। 5 से 10 लाख रुपए के अंदर अगर आपका इनकम है तो उसमें जो है आपको 20% का जो है आपको टैक्स देना पड़ेगा अगर आप 60 उम्र के अंदर है तो। अबव जो भी है 20% और 80 से अबव जो भी उनको भी जो है 20% जो है देना पड़ेगा। और 10 लाख से ऊपर अगर आपका इनकम है तो उसके लिए 30%। ये जो है सभी कैटेगरीज के लिए सेम अमाउंट है। बट इसमें आपको एक ध्यान देने वाली बात है कि इसमें जो है जिनका इनकम 5 लाख से बिलो है यानी 5 लाख के अंदर आता है उनको जो है सरकार यहाँ पर जो है 12,500 रुपये का रिबेट देती है। आपको जो भी डिडक्शंस है सभी जो है ऐड कर अगर आपका जो है 5 लाख से ऊपर अगर इसमें इनकम है तो आपको जो है यहाँ पर जो है rebate नहीं मिलेगा। आपको जो है 2,50,000 से जो है आपको इनकम टैक्स जो है पे करना पड़ेगा। ये डिपेंड है कि आपका एज कितना है। ये तो old Regime के टैक्स रेट्स थे। अगर आप new Regime सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर देखिए अप टू 2.5 लैक्स आपको कोई इनकम टैक्स नहीं देना पड़ेगा और 2.5 से 5 लाख के अंदर आपका इनकम है तो यहाँ पर भी आपको टैक्स नहीं देना पड़ेगा। बट ये जो है स्लैब के अंदर नहीं आता, यहाँ पर आपको जो है सरकार आपको rebate दे देती है, 12,500 के यहाँ पर आपको rebate मिल जाता है। इनकम जो है 5 लाख से 7 लाख के ऊपर है तो आपको जो है 10%, 7.5 लाख से यहाँ पर जो है 10 लाख तक 15% और 10 लाख से 12.5 लाख तक जो है 20% और 12.5 लाख से यहाँ पर 15 लाख तक जो है 25% और अगर 15 लाख से अबव है तो आपको 30% का यहाँ पर इनकम टैक्स आपको देना पड़ेगा new Regime के अंदर। ये जो है करंट जो है 2022 का जो है ये Tax slab है। अब जानते हैं कि 2023 में इनकम टैक्स को स्लैब को लेकर क्या क्या चेंजेस आए हैं। यहाँ पर सबसे पहले देख पा रहे हैं कि old Regime यहाँ पर जो है रेट्स दिया गया है और इस साइड में जो है new Regime के रेट्स दिया गया है। Old Regime के जो रेट्स है इसमें कोई चेंजेस नहीं है। आपको जो है 2022 में जो रेट्स थे सेम रेट्स जो है आपको 2023 में भी आपको यहाँ पर दिया गया है, इसमें कोई चेंजेस नहीं है। बट आप जो है new Regime अगर चूज करते हैं तो इसमें जो है कुछ चेंजेस है जो वन बाय वन आपको जानकारी दिया जाएगा। दोस्तों यहाँ पर आप स्लैब देख रहे हैं। सबसे पहले आपको एक जानकारी दे दूं कि यहाँ पर जो स्लैब है 0 से लेकर 7 लाख रुपए तक अगर आपका इनकम है तो, यानी 3 लाख से लेकर 7 लाख रुपए के अंदर आपका इनकम है तो यहाँ पर सरकार जो है आपको rebate देती है, लगभग 25,000 रुपये का rebate देती है। अगर 7 लाख से ऊपर अगर आपका इनकम है तो यहाँ पर आपका Tax slab स्टार्ट होता है 3 लाख से आपको यहाँ पर Tax slab स्टार्ट हो जाता है। अ, 0 से लेकर 3 लाख तक आपको कोई टैक्स नहीं लगेगा। 3 से 6 लाख रुपए तक आपको टैक्स नहीं लगेगा अगर आपका इनकम 7 लाख से नीचे है तो। अगर 3 से 6 लाख रुपए तक आपको 5% का टैक्स लगेगा अगर आपका इनकम 7 लाख से ऊपर है तो यहाँ पर लगेगा। अगर आपका इनकम 6 से 9 लाख रुपए के अंदर है तो यहाँ पर 10% का टैक्स लगेगा और 9 से 12 लाख रुपए के अंदर 15%, 12 से 15 लाख के अंतर्गत आपको 20% और 15 लाख से ऊपर है तो आपको यहाँ पर सीधे 30% का इनकम टैक्स यहाँ पर लगेगा।
बट यहाँ पर राहत की बात है कि आपका इनकम 7 लाख से नीचे है तो आपको सीधे जो है पूरे अमाउंट को जो है यहाँ पर सरकार जो है पच्चीस हजार रुपये का यहाँ पर सरकार रिबेट दे देती है, जो बहुत ही अच्छा है। दोस्तों थर्ड पॉइंट एग्जाम्पल समझते हैं कि कितना इनकम होने पर कितना टैक्स हो सकता है। अगर हम जो है सेविंग्स और डिडक्शंस ऐड करें तो इसमें जो है New Regime में बेनिफिट हो सकता है कि Old Regime में बेनिफिट हो सकता है। दोनों को कंपेयर करते करके देखते हैं कि आपके लिए Old Regime बेटर हो सकता है कि New Regime बेटर हो सकता है। मान लीजिए आपका जो इनकम है 2,40,000 है, तो इसमें आपको जो है सीधे जो है 50,000 का जो है डिडक्शंस मिलता है। सेविंग्स अगर कुछ आपके पास नहीं है तो आपका नेट इनकम 1,90,000, इसमें आपका कोई इनकम टैक्स नहीं पड़ेगा। तो ये जो है दोनों जो है आपके लिए बेटर है, चाहे New Regime या Old Regime. मान लीजिए आपका इनकम 4,80,000 रुपया है, आप जो है क्लेम कर सकते हैं स्टैंडर्ड डिडक्शन 50,000। मान लीजिए आपके पास कोई सेविंग्स नहीं है तो भी आपका इनकम जो है बिलो 5 लैक्स है, इसमें भी आपको जो है दोनों ऑप्शन आपके लिए बेटर है। मान लीजिए आपका इनकम जो है 5,80,000 रुपया है, आप जो है स्टैंडर्ड डिडक्शन 50,000 क्लेम कर सकते हैं और आप सेविंग्स जो है 50,000 भी शो कर सकते हैं, तो आपका जो नेट इनकम हो जाता है 4,80,000। इसमें जो है कोई आपको इनकम टैक्स नहीं पड़ेगा। इसमें जो है आपको दोनों जो है केस में आपको दोनों बेटर है, इसमें आपको कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो अब बात आती है, देखिए यहाँ पर अगर इनकम जिसका ज़्यादा है, देखिए अगर आपका इनकम 6 से 7 लाख रुपए के अंदर है और जो है आपका जो है सालाना आप जो है 6,50,000 जो है इनकम करते हैं, इसमें आप जो है सीधे स्टैंडर्ड डिडक्शन 50,000 ले लेते हैं और आपका जो सेविंग्स है मान लीजिए 50,000 है, इसमें जो है आपका नेट इनकम हो जाता है 5,50,000। इसमें आप देखिए ओल्ड स्लैब में यहाँ पर 22,500 यहाँ पर आपको टैक्स बनता है, क्योंकि आपको यहाँ पर सेविंग्स कम है। वही अगर New Regime में जाए तो New Regime में सेम अमाउंट के लिए आपको जो है जीरो टैक्स यहाँ पर बनता है। तो यहाँ पर आपको ध्यान देनी है कि अगर आपके पास कोई सेविंग्स नहीं है, आपका इनकम जो है लगभग 6,50,000 से ज़्यादा है, तो उस कंडीशन में आप जो है New Regime को चूज कर सकते हैं। मान लीजिए आपके पास जो सेविंग्स है जो है 1 लाख रुपया है, यानी आपका जो सेविंग्स है यहाँ पर जो है 1 लाख रुपया आपका सेविंग्स है। इस, इस कंडीशन में देखिए अगर आपका 1 लाख रुपया अगर सेविंग्स है तो इसमें देखिए इस कंडीशन में आपको जो है दोनों केस में जो है कोई टैक्स नहीं बनता, यानी दोनों बेटर है। मान लीजिए आपका इनकम 8.5 लाख है, इसमें जो है आपको जो है 50,000 स्टैंडर्ड डिडक्शन मिल जाता है और आपका सेविंग्स जो है यहाँ पर 2 लाख रुपया है, यानी टोटल जो आपका डिडक्शन हो गया 2.5 लैक्स और आपका इनकम बन जाता है 6 लाख रुपीस। यहाँ पर आपको जो है 32,500 रुपीस आपको यहाँ पर टैक्स देना पड़ता है। कहाँ पर?
ओल्ड टैक्स Old Regime के अंदर। वही अगर आप new regime में जाए तो यहाँ पर सेम सिचुएशन के लिए यहाँ पर आपको 35,000 टैक्स यहाँ पर देना पड़ता है। इस कंडीशन में देखिए यहाँ पर आपको जो है old regime बेस्ट है। दोस्तों ये जो कैलकुलेशन आप देख रहे हैं इसमें जो है सरचार्ज और सेस जो है ऐड नहीं किया गया है। दोस्तों सेम जो आपका इनकम जो है 10.5 लाख है तो आपको जो है सेम जो है आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो आपको सेविंग्स है 2.5 लाख यहाँ पर दिखाया गया है, यानी आपको जो है 1.5 जो है सेविंग्स हो गया। यहाँ पर आप जो है एनपीएस में इन्वेस्ट कर सकते हैं और जो है आप इसमें जो है अगर आपके पास जो है होम लोन्स है तो उसमें भी आप यहाँ पर शो कर सकते हैं। यानी टोटल जो है यहाँ पर सेविंग्स अगर ज़्यादा है तो Old Regime आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है। दोस्तों नीचे डिस्क्रिप्शन में इनकम टैक्स का एक Calculator है, उसमें आप अपना एग्जैक्ट अमाउंट डालकर जो है देख सकते हैं कि आपका old regime में कितना टैक्स हो सकता है और new regime में कितना टैक्स हो सकता है।
दोस्तों उम्मीद है कि वीडियो अच्छी लगी होगी। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही साथ वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और जो है अपने फ्रेंड्स को शेयर भी कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।